हमारी राशि zodiac sign के अकॉर्डिंग हम अपनी अपनी Manifestation techniques को लगाएंगे। जो भी मैनिफेस्टेशन टेक्निक यूज़ कर रहे हैं, कौन सा टेक्निक हमारी राशि के अकॉर्डिंग बहुत इफेक्टिव है वो जानेंगे आज। ओके, जब राशि की बात आती है, जब zodiac signs की बात आती है, तो हम सब थोड़े एक्साइटेड हो जाते हैं। अगर कहीं पे लिखा हो कि आज इस राशि में ये है, आज का दिन ऐसा है, तो हम ज़रूर उसको पढ़ना पसंद करते हैं, उसको सुनना पसंद करते हैं। क्यों इतनी राशियाँ इफेक्टिव होती हैं, क्यों हम राशियों के अकॉर्डिंग चलते हैं? Because जितनी भी राशियाँ हैं उन सारे राशियों की जो कनेक्टिविटी है, या फिर आप कह सकते हो जो एनर्जीज उन्हें जहाँ से मिलती है वो प्लैनेट से, राइट right? अच्छा, अब जब आप अपने प्लैनेट्स के अकॉर्डिंग, आप जब यूनिवर्स की एनर्जी के अकॉर्डिंग अपनी टेक्निक्स लगाओगे, आपकी बॉडी की जो vibration है, जिस चीज़ से वो बहुत ज़्यादा रेज होती है, वो काम करोगे तो जल्दी मैनिफेस्ट होगा डेफिनेटली। बहुत सिंपल से शब्दों में बता रही हूँ। आइए जानते हैं कि जो राशियां हैं उसके अकॉर्डिंग कौन कौन सी टेक्निक कैसे कैसे करनी है, या कोई टेक्निक कर रहे हो तो किस तरीके से करनी है ताकि आप लोगों की मैनिफेस्टेशन जल्दी जल्दी हो। सबसे पहले लेते हैं एरीज। जो एरीज वाले लोग हैं उनके लिए visualisation with physical ability, walk and give affirmation, do journaling. Okay, so आप लोगों के लिए फिजिकल एक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है। मींस आप लोग जितना कर्म करोगे, जितना ज़्यादा कोई फिजिकल एक्टिविटी करोगे, सपोज अगर आप लोग कोई भी टेक्निक कर रहे हो, ओके, uh, कोई ऐसा नॉर्मल सा टेक्निक कर रहे हो, उससे ज़्यादा आपको इफेक्ट मिलेगा अगर uh, आप एक हैबिट बना सकते हो कि आप वॉक करते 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 अफर्मेशन दो, ठीक है, कुछ कदम चलने के बाद आप विजुअलाइजेशन करो अपनी टेक्निक्स के लिए, राइट। इस तरह से जब आप कोई भी मैनिफेस्टेशन टेक्निक को अप्लाई करोगे वो बहुत हेल्प करेगी आप लोगों को। जर्नलिंग करना बहुत ज़रूरी है because उसमें आपकी फिजिकल एक्टिविटी, हैंड लिखने की ताकत को आप यूज़ कर रहे हो। जितना ज़्यादा आप फिजिकल एनर्जी को यूज़ करोगे, पुट करोगे, उतनी जल्दी आपको रिजल्ट्स मिलेंगे अपने मैनिफेस्टेशन से। ओके, सो इजी मत सोचिएगा कि मतलब हम बैठे बैठे कोई टेक्निक या कुछ कर लेंगे हो जाएगा। प्लीज़ अपनी बॉडी को एक्टिवेट कीजिए, अपनी बॉडी की फिजिकल एक्टिविटी, फिजिकल एनर्जी को यूज़ करना है। जितना यूज़ करेंगे उतनी जल्दी मैनिफेस्ट होगा। सो बेस्ट आप लोगों के लिए है चलते चलते अफर्मेशन देना, वॉक करिए। वॉक करना वैसे भी अच्छा है ना, आप लोगों के लिए अच्छा होगा। लिखना, लिखिए जितना हो सके लिखिए, अपने अफर्मेशंस लिखिए, ग्रैटिट्यूड जर्नल लिखिए, ग्रैटिट्यूड लिखिए, ये सब चीज़ें आपको हेल्प करेंगी। ओके, सो अब आते हैं टॉरस पे। टॉरस के लिए है प्लांट सम न्यू सीड्स। आप लोग जो टॉरस होते हैं वो बेसिकली पृथ्वी से कनेक्टेड होते हैं, अर्थ से कनेक्टेड होते हैं। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा होगा जब आप कुछ नए प्लांट्स लगाते हैं, क्योंकि जब आप नए प्लांट्स लगाते हो, नए सीड्स को लगाते हो, और जब प्लांट उसमें से निकल के आता है, एक नए जीवन की शुरुआत होती है। ओके, प्लांट्स लिविंग बीइंग है, तो क्या होता है, आपको वहाँ से एनर्जी मिलेगी, प्लांट से एनर्जी मिलेगी। आप लोग क्या कर सकते हो, ज़्यादातर जो टॉरस जिनका साइन है वो एक हैबिट बनाइए कि प्लांट्स में पानी देने का। अगर आपके हर एक के घर में कुछ ना कुछ प्लांट्स होते ही हैं, आप लोग प्लीज़ मॉर्निंग इवनिंग प्लांट्स में पानी ज़रूर डालिए। इससे क्या होगा, आप लोगों को उससे पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी, ठीक है। ये पॉजिटिव एनर्जी आप लोगों के मैनिफेस्टेशन में हेल्प करेगी। हो सकता है या हो सके तो आप लोग एक काम करिए, जब आप लोग प्लांट में पानी दे रहे हैं उसी टाइम पे अपने Wish का अफर्मेशन बोलिए। दोनों एनर्जीज हैं, अर्थ एलिमेंट है, सॉइल है, मिट्टी है, प्लांट है, लिविंग बीइंग है। दूसरा आप पानी पानी दे रहे हो, पानी में एब्जॉर्प्शन की पावर होती है। तीनों एनर्जीज यूज हो जाएंगी और आप जब अफर्मेशन देंगे डेफिनेटली मैनिफेस्ट होगा। ओके, सो ये था टॉरस के लिए। जेमिनाई, जेमिनाई के लिए journal from your future, for your future plans. Okay, आप लोगों में एबिलिटी है अपने वर्ड्स को यूज करने की। आप लोग जिस भी तरह से चाहें पॉजिटिव वर्ड्स का यूज करके अपनी अपनी विशेष को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। तो बेस्ट तरीका आप लोगों के लिए है कि आप लोग पेन एंड पेपर उठाइए, पेन एंड पेन या अपना जर्नल उठाइए और उसमें अपने फ्यूचर को लेकर के जितने भी प्लान्स हैं आपके उन सबको रोज स्क्रिप्टिंग करिए। जितना लिखोगे, अच्छे अच्छे वर्ड्स का यूज करोगे अपने फ्यूचर के लिए, अपने Wish के लिए, उतनी जल्दी मैनिफेस्ट करोगे। सो आपकी पावर्स आपके वर्ड्स में हैं, ध्यान रखिएगा। कैंसर, कैंसर वाले लोग जो हैं इनके लिए घर और फैमिली, इनकी ब्लेसिंग्स, इनकी पॉजिटिव एनर्जी बहुत हेल्प करेगी। तो आप लोग अपनी फैमिली मेंबर्स के साथ, जो भी आपके फैमिली मेंबर्स हैं उनके साथ एक बहुत ही अच्छा Relationship रहिए रखिएगा। उनकी ब्लेसिंग्स, उनकी पॉजिटिविटी, उनकी पॉजिटिव एनर्जी, पॉजिटिव वाइब आप लोगों को हेल्प करेगा आपके आपके मैनिफेस्टेशन में। आप अपने घर से जो एनर्जी आपको मिलेगी वो कैसे होगा, घर में हम जानते हैं हर चीज़ की अपनी एनर्जी होती है, राइट। घर में चाहे फर्नीचर हो, आपका वार्डरोब हो, आपका कबर्ड हो, कुछ भी, आपके क्लोथ्स हों, लेकिन सब कुछ बहुत ही सही तरीके से, सही ढंग से, अच्छे से सेट करके होना चाहिए, ठीक है। अगर कोई चीज़ स्क्रैप पड़ा हुआ है, कोई एकदम हम कहते हैं ना डीक्लटर करना, मतलब कोई कबाड़ है घर में तो उसको निकाल के बाहर हटाना और चीज़ों को बिल्कुल सही जगह पे सही तरीके से रखना, इस चीज़ का ध्यान आप ज़रूर रखिएगा। इससे आप लोगों को बहुत हेल्प मिलेगी मैनिफेस्टेशन में, because your house is something which is having very positive energy और उसी से आपको एनर्जी मिलेगी आपके मैनिफेस्टेशन में। आप अपने घर से बातें कर सकते हो, अपनी जो अफर्मेशन है अपने दीवारों को, अपने घर को देखते हुए अपनी अफर्मेशन दे सकते हो, बिकॉज आपके घर से हर चीज़ में एनर्जी जो है वो आपको हेल्प करेगी। ओके, सो आप अपने घर के हर चीज़ को आप अपनी अफर्मेशन दे सकते हो, पॉजिटिव अफर्मेशन देते हो, देते रहो, ये आपके मैनिफेस्टेशन में आपको हेल्प करेगी। अब आते हैं हम लियो पे। लियो है dance to embody your highest vibration, be happy, energetic, listen to music.
खुशियाँ तभी आती हैं जब हम खुश होते हैं। एंड लियो आप लोगों को जितना खुश हो सकते हो, कोई एक्टिविटी करके, डांस करके, म्यूजिक सुन के, ये सबसे हम एकदम से टर्न ऑन हो जाते हैं, राइट? मतलब एकदम खुश हो जाते हैं, मूड एकदम से चेंज होता है जब हम ये सब अच्छी, आई मीन थोड़ा एंटरटेन होते हैं, एंटरटेनमेंट आती है लाइफ में, राइट? तो आप लोग हमेशा हैप्पी रहिए। अगर कभी सैड फील हो रहा है, कुछ गाने सुनिए, do some dancing every day, अगर आप करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। ये चीज़ें जितना आप हैप्पी रहोगे, जितना आप खुश रहोगे, कुछ भी फिजिकल एक्टिविटी करोगे, वो चीज़ आपको हेल्प करेगी आपके मैनिफेस्टेशन में। आप चाहो तो अपने जो अफर्मेशंस हैं आप आपके Wish के रिगार्डिंग, उन अफर्मेशंस को भी आप गा के कर सकते हो। उनको आप एक धुन जैसा गाते हुए आप अपनी अफर्मेशन दो, वो आपको हेल्प करेगी, बहुत आसान, ठीक है। अब आते हैं वर्गो पे। वर्गो जिनकी, जिनका zodiac sign है, उनको बहुत ज़रूरी है हम्बल रहने का और एक्ट ऑफ काइंडनेस, मतलब कि आप सारे दिन में कोई भी इंसान, कोई भी अनजान इंसान आपसे मिलता है या आप किसी से मिलते हैं तो आप उनके साथ एक अच्छा व्यवहार कर सकते हैं। और घर में भी आपके जो लोग हैं उनसे आप बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड रखिए, बहुत हम्बल रहिए, बहुत काम रहिए। हो सके तो अगर आप किसी दिन आप क्या कर सकते हो, थोड़ी बहुत चॉकलेट्स, टॉफ़ीज़ अपने पास रख सकते हो, ताकि बाहर जो नीडी बच्चे होते हैं या कोई भी बच्चे सब अच्छे ही होते हैं, किसी भी बच्चे को आप थोड़े बहुत चॉकलेट्स, टॉफ़ीज़ आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। वो हम्बलनेस जो होता है, वो प्यार जो है आपके मन में, प्लस आपने जिसके लिए कुछ अच्छा किया है, जिसको आपने कुछ दिया है, उसकी तरफ से जो पॉजिटिव वाइब आपको मिलेगी वो आपके लिए ब्लेसिंग साबित होगी एंड आप बहुत आसानी से अपनी लाइफ में खुशियों को आकर्षित कर सकते हैं, मैनिफेस्ट कर पाएंगे। ओके, सो, uh, एक और चीज़ है कि आप लोग सारे दिन में भी अपनी जो अफर्मेशंस हैं उसको आप बहुत हम्बल होके दें, बहुत प्यार से दें, सबकी ब्लेसिंग्स लेने की कोशिश करें। वर्गो के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़। ओके, एंड यस, थोड़ा अपने इमोशंस पे कंट्रोल रखें। वर्गोस प्लीज़ इमोशन को कंट्रोल में रखिएगा। मैनिफेस्टेशन तभी होगा जब आप लोग अपने अपने इमोशंस को कंट्रोल में रखेंगे। Okay, blessings and good vibes सबसे लेनी है आप लोगों को, वही आप लोगों को हेल्प करेगी। अब हम आते हैं लिब्रा पे। लिब्रा के लिए है बहुत इंपॉर्टेंट, आप लोगों को विजन बोर्ड बनाना है। Manifestation technique जो आप लोगों के लिए बहुत इफेक्टिव है, इफेक्टिव रहेगी, सारे टेक्निक से ऊपर है, वो विजन बोर्ड है। आप डिजिटल विजन बोर्ड बना सकते हैं या फिर फिजिकल विजन, विजन बोर्ड बना सकते हैं। सिंपल एक बोर्ड पे जब आप पिक्चर्स अपने Wish के अकॉर्डिंग लगा देते हैं, अफर्मेशंस अपने Wish के अकॉर्डिंग लगा देते हैं, तो क्या होता है जब आप बार बार उन पिक्चर्स को देखते हो तो उनसे जो आपको हैप्पीनेस मिलेगी, ओके, पिक्चर्स होते हैं बेसिकली आपके Wish मैनिफेस्टेशन की पिक्चर्स होते हैं। प्रॉपर एक पिक्चर आपने लगा दिया, सपोज आपको कार चाहिए तो आपने वो कार की पिक्चर लगा दी, आपको चाहिए कि मेरी शादी जल्दी हो जाए तो आपने कोई वेडिंग की पिक्चर किसी की लगा दी, ब्राइड ब्राइड ग्रूम की, राइट। तो अब क्या है, जब उन पिक्चर्स को आप देखोगे तो उन पिक्चर्स में जो कलर्स होते हैं, जो इमोशंस होते हैं, वो सब आपको पॉजिटिविटी देते हैं। एंड विजन बोर्ड आपके लिए सबसे बेस्ट है, आप उससे बहुत जल्दी मैनिफेस्ट करेंगे अपनी अपनी विशेस को। ओके, सो आप लोग अगर आप फैमिली में हैं, हम कई दफ़ा होता है हम नहीं बना के लगाना चाहते विजन बोर्ड वैसे कि सबको दिखे, तो आप लोग डिजिटल बनाइए, अपने अपने फ़ोन्स में बना लीजिए, फ़ोन में बना के गैलरी में सेव करके रख लीजिए एक विजन बोर्ड को, कोलाज बना के वहाँ पर रख लीजिए और उसको रोज़ाना एवरी डे आप उस विजन बोर्ड को देखें, देख करके अफर्मेशन दें या हैप्पी फील करें कि ये आपकी Wish है, विजुअलाइज करें उसको, ठीक है। एंड ये आपको बहुत जल्दी मैनिफेस्ट करके देगा। नाउ स्कॉर्पियो के लिए क्या है, यूज़ फायर टू मैनिफेस्ट। आप लोगों के लिए, स्कॉर्पियंस के लिए फायर एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा है। इसमें क्या है कि आप लोग क्या कर सकते हो, सबसे पहला जो करना है आपको, आपके Wish के लिए जितनी भी नेगेटिव चीज़ें हैं, जो भी नेगेटिव थॉट्स मन में चल रहे हैं, उसको पेपर पे एक लिखिए, लिख करके उसको आग में जला के ख़त्म करिए, ठीक है। वहाँ से पहले वो एलिमिनेट हो गया। नेक्स्ट थिंग जो आप करोगे, आप या तो बे लीफ टेक्निक कर सकते हो, बिकॉज उसको हम फायर में बर्न करते हैं, वो आपको हेल्प करेगा। ओके, सो फायर एलिमेंट को यूज़ करके आप लोग अपनी अपनी विशेष को मैनिफेस्ट कीजिए, ठीक है। Now Sagittarius, go out and explore some new places, feel free and keep giving affirmations. जो सैगिटेरियस हैं उनके लिए है कि आप लोग आ, बाहर जाइए, निकलिए, एक जगह बैठ के स्टक होके मत बैठे रहिए, ठीक है। थोड़ा घूमिए, घर से बाहर निकलिए, कहीं बाहर जाइए, थोड़ी नई नई जगह को एक्सप्लोर करिए। उससे क्या होगा, आपके मन में खुशी आएगी। ओके, जब आप बाहर फ्रीडम फील करोगे तो खुशी आएगी, जब आप खुश होगे तो डेफिनेटली इमोशंस भी कंट्रोल में होंगे, और खुशी वाला इमोशन तो हमेशा अच्छा होता है, वो मैनिफेस्ट करके ही देगा। ओके, सो बाहर जब आप जाओगे घूमने के लिए, बाहर का मतलब ये नहीं है कि आपको कोई बहुत लंबा ट्रिप प्लान करना है, नहीं, आप घर से बाहर निकलिए, पार्क में चले जाइए, नॉर्मल किसी शॉप, रेस्टोरेंट वगैरह को एक्सप्लोर कर लीजिए, वहाँ चले जाइए, ठीक है। मतलब बाहर निकलने के बाद जो बाहर की हवा फिजा है उसमें आपको बहुत पॉजिटिविटी मिलेगी and that will help you guys. Okay, next हम आते हैं केप्रिकॉन। केप्रिकॉन के लिए है आ, कि आप लोग सीधा सीधा यूनिवर्स को लेटर लिखने वाला काम करिए। आप लोगों के लिए बेस्ट टेक्निक यही है, जब आप यूनिवर्स को लेटर लिखेंगे, एंड येस, जब आप लेटर लिखते हो तो उसमें आप, आप लोगों की तरफ से हमेशा ऑफरिंग्स होनी चाहिए। आप कोई Saint को ऑफर कर दीजिए, गॉड को ऑफर करिए। आप लोग जब भी अपनी Wish मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो ज़रूर कुछ ना कुछ ऑफरिंग्स के साथ आप लोग प्रे करें। और जब यूनिवर्स को लेटर लिखते हैं तो उसमें भी आप कुछ ऑफरिंग्स बोल सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, जो भी है आप लोग आप देख लीजिए कि हम आ, कुछ भी ऑफर कर सकते हैं, फ्लावर्स ऑफर कर दीजिए, कुछ प्रसाद ऑफर कर दीजिए, जो भी आपको समझ में आता है उस तरह से ऑफरिंग के साथ यूनिवर्स को लेटर लिखिए एंड मैनिफेस्ट कीजिए।
एक्वेरियंस, एक्वेरियस जिसका साइन है, उनको group manifestation technique. Group manifestation technique क्या होती है? आप अपने दो चार दोस्तों को एक साथ बुला करके एंड बैठ करके बातें करते हुए वहाँ पे कुछ अफर्मेशन एक साथ दे सकते हैं, या फिर ऐसा कर सकते हैं कि सब एक साथ बैठ के अपनी अपनी जर्नलिंग कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन होता क्या है जनरली कि हम लोग अपनी अपनी जब विशेष के लिए मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो हम चाहते नहीं हम किसी को बताएं, बहुत पर्सनल रखना चाहते हैं, तो हम कहाँ जाएं, किसके साथ हम ग्रुप मैनिफेस्ट करें। कोई बात नहीं, आप उस टाइम पे क्या कर सकते हो, जब भी आप कोई स्क्रिप्टिंग कर रहे हो, कोई टेक्निक कर रहे हो, तो एंजल्स को आप बुलाओ, ओके। आप एंजल्स को बुलाओ, एंजल्स के ग्रुप को बुलाओ एंड फिर अपनी अफर्मेशन, अपनी टेक्निक्स आप करिए। ये भी आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, okay. Now Pisces, create a music और आर्ट, पेंट, स्कल्पचर। अभी क्या है आप लोगों के लिए कि आप लोगों का जो भी Wish है, ओके, उस Wish से रिलेटेड अगर आप कुछ ड्राइंग कर सकते हो, अगर आप आर्ट में बहुत अच्छे हो, कुछ ड्राइंग कर सकते हो, तो प्लीज़ ज़रूर कीजिए। कुछ भी क्रिएटिव चीज़ आप अपने Wish से रिलेटेड करोगे, सपोज अगर कुछ भी नहीं, अगर आर्ट भी नहीं आता, कुछ नहीं आता, तो आप अपने Wish से रिलेटेड कोई पिक्चर तो ज़रूर डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। उसको डाउनलोड करके कुछ कोलाज बना के रख लीजिए, उसको थोड़ा सा आप, अ, जैसे भी एडिट करके उस पिक्चर को थोड़ा क्रिएटिव बना लीजिए और फिर उसको देख के विजुअलाइज कीजिए, अफर्मेशन दीजिए। ये चीज़ आप लोगों को हेल्प करेगी मैनिफेस्टेशन में। सो, ये थे सारे zodiac signs और इनके, अ, अकॉर्डिंग कि कौन-कौन से टेक्निक्स को किस-किस तरह आप लोग कर सकते हैं ताकि जल्दी-जल्दी मैनिफेस्ट कर पाएँ। So that's all guys, thank you so much, God bless you all, stay positive.